हेलो दोस्तों, कैसे हो? I hope आप अच्छे होंगे और मैं भी अच्छा हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये token system kya hota hai, क्यों लोको पायलट एक स्टेशन पे टोकन देता है और दूसरा टोकन लेता है। तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे, तो वीडियो के एंड तक बने रहना दोस्तों। ये जो टोकन सिस्टम है ये ब्रिटिश ज़माने का है, जिस टाइम पे ऑटोमेटिक सिग्नलिंग सिस्टम नहीं हुआ करता था तो उस टाइम में ये टोकन एक्सचेंज है, ये सिग्नलिंग सिस्टम का काम करता था। ये जो token exchange system है ये सिंगल लाइन railway ट्रैक पे पहले यूज होता था, और जब स्टेशन मास्टर ये लोको पायलट को देता था तो उस टाइम में ये श्योर किया जाता था कि आगे की जो लाइन वो क्लियर है, मतलब आगे की जो railway ट्रैक है उस पर कोई भी पहले से कोई ट्रेन नहीं है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि token exchange system काम कैसे करता है। कि मान लो यहाँ पे स्टेशन ए और ये बी है, तो यहाँ पे लोको पायलट ए पे आने से पहले ये टोकन है लेके आएगा इसके पहले वाले स्टेशन से, और आप ए पे जैसे आएगा ये यहाँ पे रख देगा। फिर ए से स्टेशन ए से ये स्टेशन मास्टर से टोकन लेगा बी के लिए, कि जब स्टेशन मास्टर ए वाला ये टोकन देगा तो ये इंश्योर करेगा कि भाई आगे कोई भी ट्रेन नहीं है, मतलब आगे ये railway ट्रैक है खाली है। जो स्टेशन बी पे आएगा लोको पायलट वो यहाँ पे बी पे है आएगा तो ए का जो टोकन है ये बी पे दे देगा, ठीक है। फिर बी से नया टोकन है लेके फिर ये आगे जाएगा। तो स्टेशन बी पर ए का टोकन जैसे ही वो एक नील्स मशीन होती है उस मशीन में डालेंगे तो ए और बी के जो दोनों मशीन है ये अनलॉक हो जाएगी। तो स्टेशन मास्टर जो ए पे है उसको पता लग जाएगा कि ए से बी तक अपना जो railway ट्रैक है ये खाली है। तो इस तरीके से पहले हर स्टेशन पे जो लोको पायलट है वो टोकन एक्सचेंज करता था और ये इंश्योर करता था कि आगे की जो railway ट्रैक है यहाँ पे कोई भी दूसरी ट्रेन नहीं है। तो इस तरीके से जो ट्रेन का स्मूथनिंग ऑपरेशन है ये हुआ करता था। अब आजकल इसका यूज बहुत कम हो गया है क्योंकि क्योंकि यहाँ पर अब ऑटोमेटिक सिग्नलिंग सिस्टम आ चुका है और ट्रेन का ऑपरेशन बहुत फास्ट हो गया है ऑटोमेटिक सिग्नल की वजह से। ये जो बॉल token सिस्टम है ये नील्स नाम के एक साइंटिस्ट हुआ करते थे, तो उन्होंने ये सिस्टम है ये इन्वेंट किया था और उसी के नाम से इसका नाम पड़ गया है नील्स बॉल टोकन सिस्टम।